Hi everyone, welcome to digital GK classes. तो आप सभी को बहुत सारी इन्फॉर्मेशन देनी है क्योंकि जब से NIOS D.EL.ED का आपको पता है सुप्रीम कोर्ट से अयोग्य घोषित कर दिया गया है, तब से बहुत सारे कैंडिडेट्स जो कि मैसेज कर रहे हैं, जिनका सिलेक्शन bpsctre जो है 1.0 में हो गया है, kvs PRT में हो चुका है, या फिर जो पहले भी कहीं ना कहीं टीचर बन चुके हैं, कोई भी संस्था हो सकती है, जो भी आप सभी के डाउट्स है, सारे मैसेज मैंने पढ़ा है। बट इस बीच में एक बहुत बड़ी इन्फॉर्मेशन ये भी आ रही है कि जो biharprathmik शिक्षक भर्ती सिक्स, जो सिक्स फेज़ था, आपको पता ही है, उसमें प्राथमिक में बीएड अभ्यर्थी जो चयनित हुए थे उनको हटाने के लिए, बाहर करने के लिए जो याचिका जो है दायर किया गया था, उसकी सुनवाई जो है पटना हाई कोर्ट में कंप्लीट हो चुका है। जो फैसला है, जो जजमेंट है, उसको रिजर्व कर लिया, मतलब वो रिजर्व हो चुका है। एंड आपको दिसंबर के सेकेंड वीक तक, जैसे कि आपको पता ही है बीएड वर्सेस बीटीसी का जो मामला चला था इतने समय तक, फैसले को रिजर्व करके काफ़ी लंबे बाद उसकी आ, सारी चीज़ें हमारे सामने आई थी। वैसे ही बट इसमें ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा क्योंकि जो जजमेंट है उसको रिजर्व कर लिया गया है। दिसंबर के सेकेंड वीक में आपको सारी चीज़ें पता चल जाएंगी। देखिए ये सारी चीज़ें अभी तो बस NIOS D.EL.ED के बारे में ही इन्फॉर्मेशन निकल कर आ रही थी कि आ, शायद सिक्स फेज़ में या फिर TRE 1.0 में से बाहर नहीं किया जाएगा। सबसे पहले तो मैं एक चीज़ आपको बता रही हूँ कि बस एक सुप्रीम कोर्ट का फैसला आपको पता है आया है। अब उस फैसले के बाद से कहाँ कहाँ पर आपको क्या क्या प्रभाव देखने को मिलेगा, ये कुछ लोग अपने मन से भी बता रहे हैं, क्योंकि अभी तक ऑफिशियली कोई भी जो है नोटिस नहीं आई है, चाहे वो kvs की तरफ से हो, चाहे वो बीपीएससी की तरफ से हो। ठीक है, तो अगर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा क्योंकि यहाँ से आपको सारे अपडेट मिलते हैं। और आज जो, जैसा कि आप में से बहुत सारे जो बीएड कैंडिडेट्स हैं जो कि वन टू फाइव में सिक्स फेज़ में सेलेक्ट हो चुके हैं, तो उनका जब क्वेश्चन आने लगा, क्योंकि अभी आपको पता है आज ही सुनवाई हुई है कि क्या होगा अगर हमें बाहर कर दिया जाएगा। देखिए अभी जो फैसला है, जो सुनवाई तो हुई है, बिहार सरकार, आपको पता है बिहार सरकार डीएलएड बीएड बच्चों में जो भी सुनवाई हुई उसके जजमेंट को रिजर्व किया गया है। ये किसी को नहीं पता है कि किसके पक्ष में है, तो उसके लिए आपको दिसंबर का सेकंड वीक जो है वेट करना होगा। एंड आप भी जानते हो कि जो पहले भी बीएड वर्सेस बीटीसी का जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया था और उसके बाद से बहुत सारी कोशिश भी की गई थी, चाहे वो बीएड के कैंडिडेट्स हों चाहे डीएलएड, बट वो फैसला ही जो है मानना पड़ा सभी को, नुकसान बहुत ज़्यादा हुआ। सेम वैसे ही सिक्स्थ फेज़ में जॉब कर रहे हैं लोग। इसमें दो तरीके की जो है चीज़ें मुझे सुनने को मिली, जैसा कि कुछ लोग बोल रहे हैं कि जो जजमेंट एक्सेप्ट कर लिया गया है, मतलब जजमेंट रिजर्व कर लिया गया है, उसमें से मे बी बीएड को बाहर कर दिया जाए, क्योंकि इलाहाबाद हाई कोर्ट में जैसे यूपी का ही जो मामला था ना शिक्षा मित्र का, पहले वो टीचर के रूप में कार्यरत थे, उनको सैलरी मिल रही थी सहायक अध्यापक, इतने लंबे समय तक जो है नौकरी करने के बाद से अब वो आप जानते हैं उनको दस हज़ार की सैलरी मिलती है। सहायक अध्यापक शिक्षक बस नाम मात्र का है, उनसे काम पूरा कराया जाता है, सैलरी नहीं मिलती है। तो यही सेम चीज़ उसको कंपेयर किया जा रहा है कि जब वहाँ पे हो सकता है, क्योंकि आपको भी पता है कि हाई कोर्ट हो चाहे सुप्रीम कोर्ट हो, उन्हें ये मतलब नहीं है कि आप कब से जॉब कर रहे हैं, कितनी ज़्यादा संख्या है। अगर ऐसा होता तो शायद बीएड के साथ भी ये नहीं होता। तो कुल मिलाकर अब देखना है कि आखिर में सिक्स्थ फेज़ में जो भी चयनित बीएड अभ्यर्थी हैं उनका क्या उनके लिए क्या फैसला रिजर्व किया गया है, वो सारी चीज़ें मैं आपको बताऊंगी। बट NIOS D.EL.ED से रिलेटेड बहुत सारे र्यूमर्स तो फैलाए ही जा रहे हैं। देखिए अभी सब लोग अपने मन से बता रहे हैं कि अच्छा ये हुआ था तो ये हो सकता है, बट अभी तक कोई ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं आया है। हाँ ये बात और है, आप जानते हो कि जब बीएड का विवाद चल रहा था तो नोटिस निकाला गया था 18 अक्टूबर को, और उसमें क्लियरली लिखा हुआ था कि जो भी प्रक्रियाएं होंगी वो सुप्रीम कोर्ट का जो भी फैसला आएगा उसके पर, उससे जो परीक्षा फल है, जो रिजल्ट है वो प्रभावित होगा। तो ये सिक्योरिटी थोड़ी नहीं देते हैं। अभी केंद्रीय विद्यालय में देखो अंडरटेकिंग तो फॉर्म भराया ही जाता है कि सिक्योरिटी नहीं है, जो भी कुछ चीज़ें ऐसे चेंज होगी तो वो बाहर कर सकते हैं। और अभी TRE 1.0 में जो भी NIOS D.EL.ED है वो सबसे ज़्यादा परेशान है। सोचिए एग्ज़ाम क्लियर किया, रिजल्ट मतलब जो मेरिट लिस्ट आई थी उसमें उनका नाम आया, ट्रेनिंग अभी शायद उनकी चल रही है या ट्रेनिंग का प्रोसेस कंप्लीट हो चुका है, मोस्टली चीज़ें मतलब उनकी कंप्लीट हो चुकी हैं। और अब इस फेज़ में जब उनको ये पता चलेगा, क्योंकि मैं कमेंट्स देख रही थी कि उन कोई बीपीएससी में जो है ट्रेनिंग में जो है कार्यरत है, कुछ लोग कुछ लोगों का कहना ये है कि हम ऑलरेडी किसी जॉब में थे बट हमने वो जॉब छोड़ दी क्योंकि हमारा बीपीएससी में सिलेक्शन हो गया, अब हम कहीं के नहीं रहेंगे। तो कहीं ना कहीं ये सारी चीज़ें जो हैं, ये जो नीतियाँ आती हैं ना कि ये सभी को शामिल कर दिया जाए, वोट मिल जाएगा, उसी का ये सब कुछ नतीजा है। मुझे एक चीज़ समझ में नहीं आ रही कि एनसीटी आपको भी पता है ऑटोनोमस बॉडी है, ये खुद से अपने सारी चीज़ें करते हैं, फिर किस बेस पे इन्होंने NIOS D.EL.ED को भी पहले शामिल कर दिया और अभी सभी के आप जानते हो सब चुप हैं, ना तो एनसीटी की साइड से कुछ आया है और ना ही अगर जैसे कुछ लोग बोल रहे थे कि सेंट्रल गवर्नमेंट चाहे तो वो हो सकता है, तो आपने देखा होगा बीएड वाले केस में भी कुछ नहीं हुआ। और अभी भी दो तीन चीज़ें मैं आपको यहाँ पर कहना चाहूँगी। सबसे पहले ये कि जो BPSC 7th phase था उसमें क्या हो सकता है, तो इसके बारे में बीपीएससी के चेयरमैन आपको बताएंगे, क्योंकि वहीं पे बीएड अभ्यर्थियों का कहना है कि जब परीक्षा फल प्रभावित होगा, ये ऑलरेडी मेंशन है, तो NIOS D.EL.ED भी उनको बाहर होना चाहिए। दूसरी तरफ बिहार जो प्राथमिक शिक्षक भर्ती वो सिक्स्थ फेज जो काफ़ी अभी तक कितना समय हो चुका है उनको जॉब करते हुए, उनको बाहर करने की भी जो याचिका दायर की गई थी उस पर भी सुनवाई हो चुकी है, तो उससे आपको एक अंदाज़ा लग जाएगा कि क्या होने वाला है। NIOS D.EL.ED का, चाहे वो सिक्स्थ फेज़ में हो, चाहे वो TRE जो अभी आपका एग्जाम हुआ है उसमें। हाँ ये ज़रूर है कि जो bpsctre 2.0 है उससे तो वो बाहर हो जाएंगे, ठीक है। रही बात kvs PRT में जिस, जिसका सिलेक्शन हो चुका है, देखिए kvs PRT में बहुत सारे ऐसे NIOS D.EL.ED वाले जो कैंडिडेट्स हैं, ऐसा नहीं है नो डाउट कि वो अच्छे नहीं होंगे, तभी तो उन्होंने सिलेक्शन लिया है, उनका लिस्ट में नाम आया है। बट ये जो कुछ चीज़ें चलती हैं ना कि बीएड वाले अयोग्य हो गए, NIOS वाले अयोग्य हो जाते हैं, इतने समय बाद किसी किसी को तो 8 साल हो चुका होगा कि उन्होंने 8 साल पहले किया होगा और अब जाके उनको मौका मिला और अब इस स्टेज पे उनको पता चल रहा है कि वो बाहर हो चुके हैं। रही बात kvs PRT की, तो आप जानते हो कि kvs PRT में जस्ट रिजल्ट आया है, जो भी फैसला आएगा NIOS D.EL.ED से रिलेटेड वो पूरे राज्य में उसको माना जाएगा। तो उस पर यह भी उस, क्योंकि आपने अंडरटेकिंग फॉर्म भी भरा होगा, साथ में आपने नोटिस में पढ़ा होगा कि रिजल्ट के नीचे भी लिखा रहता है कि जो भी चीज़ें होंगी फ्यूचर मतलब अभी उससे परीक्षा फल मतलब रिजल्ट पे भी इम्पैक्ट पड़ेगा, उसका प्रभाव पड़ेगा। तो अब देखते हैं बीपीएससी के चेयरमैन सर जल्द से जल्द इसके बारे में इन्फॉर्मेशन दे दें, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें तो क्लियर हो चुकी हैं कि TRE 2.0 चाहे आपका ctet का पेपर वन हो, उसमें से तो NIOS D.EL.ED बाहर है, बट जो एक चीज़ चल रही है कि वेटिंग लिस्ट, उसका भी इंतज़ार कर रहे थे NIOS वाले, साथ में जो लोग सिलेक्शन लेके बीपीएससी की ट्रेनिंग कंप्लीट करके स्कूल में जाने वाले हैं, ये दोनों अभ्यर्थी सबसे ज़्यादा परेशान हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं अगर आप देखो तो अगर एग्ज़ाम ना दो उसके पहले बाहर हो जाओ वो ठीक लगता है, मतलब थोड़ा इंसान सह लेता है कि चलो ठीक है अभी इस स्टेज पे बाहर हुए हैं, बट पूरा प्रोसीजर कंप्लीट होने के बाद से एक दो महीने की ट्रेनिंग के बाद से लिस्ट सारी खुशियाँ जो है, एक बार होता है कि रिजल्ट में नाम आ गया, पूरी फैमिली जो है हैप्पी हो जाती है, उसके बाद से इस स्टेज पे बाहर करना बहुत ही ज़्यादा, मतलब मैं तो उसको बता भी नहीं सकती अपने वर्ड्स में। तो फिलहाल के लिए तो मैं आपको ये बोलना चाहूँगी कि चाहे वो सिक्स्थ फेज़ हो, चाहे सेवन्थ फेज़ हो आपका, या जी ये जो TRE 2.0 का तो आपको पता ही है बाहर हो चुके हैं, इसके लिए आपको नोटिस का वेट करना चाहिए बीपीएससी के द्वारा, क्योंकि वही डिसाइड करेंगे। और मे बी अब आपको सेकेंड जो मेरिट लिस्ट है जिसका वेट कर रहे थे आप सभी, वो भी आपको थोड़ा सा टाइम उसमें लगेगा, डिले हो जाएगा, क्योंकि आप भी जानते हो कि सात दिसंबर तक जो नियोजित शिक्षक हैं उनको टाइम दिया गया है कि आपके पास सात दिसंबर है, उसके बाद आपको मौका नहीं मिलेगा। एंड इवन जो फ्रेश कैंडिडेट्स हैं उनको तीस नवंबर, मतलब कल की लास्ट डेट है, तो जो लोग भी सेकंड वेटिंग लिस्ट की का वेट कर रहे थे उनको अब दिसंबर में मे बी पंद्रह दिसंबर के आसपास आपको इन्फॉर्मेशन देखने को मिले। एंड आपको पता ही है कि वेटिंग लिस्ट के लिए डीएलएड कैंडिडेट्स जो हैं पटना में आज धरना प्रदर्शन भी किए हैं, उनकी मांग है कि जल्द से जल्द आए। और जैसे कि कुछ लोग ओपिनियन भी दे रहे हैं कि NIOS D.EL.ED six phase से भी बाहर हो जाएगा, सेवन्थ फेज़ से भी हो जाएगा, तो अभी आप इन सब चीज़ों को इग्नोर करो। हाँ ये ज़रूर है एक बार ऑफिशियल नोटिस आ जाए, डन, आपको भरोसा हो जाएगा, बट अभी के लिए तो वही है कि अब प्राथमिक शिक्षक भर्ती में केवल बीटीसी जिसे बोलते हैं, जेबीटी, डीएलएड जो कैंडिडेट्स हैं यही योग्य हैं। बाकी बीएड वाले आपको पता है सिक्स टू एट टीजीटी इसमें जा सकते हैं। NIOS D.EL.ED वाले भी पीआरटी से अभी बाहर हो चुके हैं, बट जो लोग जॉब कर रहे हैं ऑलरेडी उस पर मे भी इसका प्रभाव ना पड़े, ठीक है, चाहे वो सिक्स फेज़ हो। और अभी इनका जैसे कि इन्फॉर्मेशन आ रही थी कि अभी इनका जो नाइन्टी डेज़ का जो वर्क होता है कि आपने ज्वाइन कर लिया है, नाइन्टी डेज़ के अंदर अगर कुछ भी ऐसी चीज़ें आती हैं तो वो बाहर कर दिया जाता है, ऐसी भी मैंने चीज़ें सुनी हैं। तो देखते हैं क्या होता है, बाकी जो भी इन्फॉर्मेशन आएगी मैं आपको बता दूंगी। नेक्स्ट क्लास में। Thanks for watching.